Hello everyone, welcome back to our channel KN ACADEMY और इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एंड के Interview Questions के बारे में। सो बेसिकली मुझे काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी कि इंटरव्यू आने वाले हैं स्टूडेंट्स के, सो उस बेसिस पे आपको किस तरीके के पैटर्न मिल सकते हैं, इंटरव्यू में किस तरीके के क्वेश्चन यहाँ पे आपको मिल सकते हैं देखने को, तो उसके बारे में एक जनरल पैटर्न के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। सो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं। सो बेसिकली आपका जो इंटरव्यू का स्टार्टिंग होगा वो आपके रेज्यूमे से ही होने वाला है। सो सीवी बेस्ड आपके टोटल क्वेश्चन होंगे। सो गाइस मेक श्योर का आपने जो भी चीज़ें अपने रेज्यूमे में मेंशन कर रखी होंगी आपको क्लियर अंडरस्टैंडिंग उन चीज़ों की होना चाहिए। सपोज आपने अपने रेज्यूमे में इंटर्नशिप वगैरह लिख रखी है, इंटर्नशिप हो गई तो उससे आपके क्वेश्चंस पूछ सकते हैं वो। उसके बाद अगर ने आपने जो भी प्रोजेक्ट मेंशन कर रखे हैं जैसे कि प्रोजेक्ट, तो उसके बेसिस पे आपके क्वेश्चन होने वाले हैं। उसके बाद आपकी टेक्निकल स्किल्स पे क्वेश्चन होने वाले हैं, क्योंकि इनके जो online test हुआ था उसमें टेक्निकल काफ़ी ज़्यादा पूछा गया था। सो बेसिकली आपके टेक्निकल स्किल्स से यहाँ पे क्वेश्चन होने वाले हैं। उसके बाद आपके सी एस फंडामेंटल से क्वेश्चंस होने वाले हैं। ओके, अब वन बाई हम डिस्कस करते हैं कि किस तरीके के क्वेश्चंस आपसे हो सकते हैं। सो बेसिकली एक कुछ पैटर्न है। सबसे पहले अगर आपने इंटर्नशिप कर रखी है तो आपसे इंटर्नशिप में क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं कि आपने आपने कौन से डोमेन में काम किया है। लाइक अगर आपने डेवलपमेंट में इंटर्नशिप किया, फिर रिसर्च में किया है, फिर डेटा साइंस की फील्ड में किया है, तो आपसे उसके क्वेश्चन आपसे पूछ जाएंगे एंड आपका क्या वर्क था and what you have done in these internships. Okay, so इस तरीके के क्वेश्चन आपसे वहाँ पे पूछे जा सकते हैं। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है फ्रेशर्स के लिए, इंटरव्यू में प्रोजेक्ट्स के बारे में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि आपने थर्ड ईयर में या लास्ट ईयर में आपने कौन सी प्रोजेक्ट किए हैं, कौन सी टेक्नोलॉजी यूज़ की है प्रोजेक्ट्स में। सो आपने जो भी टेक्नोलॉजी यूज़ की है सो उसके एल्गोरिथम क्या अप्रोच आपने यहाँ पे अपने प्रोजेक्ट में लगाई थी, राइट, एंड क्या उसकी एल्गोरिथम है, किस तरीके से आपका प्रोजेक्ट वर्क होता है, वो सारी चीज़ें आपसे इस लेवल के क्वेश्चन प्रोजेक्ट से पूछे जा सकते हैं। उसके बाद आती हैं आपकी technical skills. So technical skills में बेसिकली आपको जो भी स्किल्स गाइस बहुत अच्छे से आती हैं, वो जो भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज अगर आपको आती है अच्छे से, सपोज कभी-कभी क्या होता है इंटरव्यूअर खुद पूछते हैं वो कि आपका कौन सा फेवरेट सब्जेक्ट है, आपकी कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज फेवरेट है। सपोज आपने सी प्लस प्लस बता दिया फिर जावा बता दी, सो उसी के बेसिस पे आपके क्वेश्चन होने वाले हैं। सो यहाँ पे गाइस जो भी लैंग्वेज आपको आती है, जैसे सपोज आपको जावा बहुत अच्छे से आती है तो आपको वो चीज़ मेंशन करना है, अगर आपके पास सी प्लस प्लस की नॉलेज बहुत अच्छे से है तो आपको वो चीज़ मेंशन करना है। ओके, सो अगर आपके पास ज़्यादा कम नॉलेज जिस लैंग्वेज की होगी तो उसको मेंशन नहीं करना, जिसमें आप कॉन्फिडेंट होंगे वही चीज़ आपको मेंशन करना है। ओके, तो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें आती है, सबसे इंपॉर्टेंट जो फैक्टर होता है वो है OOPS concept. इस OOPS concept में आपके OOPS के pillars like polymorphism, inheritance and like abstractions, वो सारी चीज़ें आपसे पूछे जा सकते हैं रियल लाइफ एग्जांपल्स के साथ में। बहुत बेसिक लेवल के क्वेश्चंस यहाँ पे आपके होंगे। एंड उसके बाद अगर वो वहाँ पे आपसे इम्प्लीमेंटेशन भी करवाते हैं कि किस तरीके से आप OOPS को इम्प्लीमेंट करेंगे, तो आप वहाँ पे कोडिंग लेवल पे आप लाइक एक फ्लो टाइप का आप वहाँ पे इम्प्लीमेंट भी कर सकते हैं। उसके बाद आपके होते हैं सी एस फंडामेंटल्स। तो सी एस फंडामेंटल्स में बेसिकली आपके आते हैं यहाँ पे D B M S operating system and D B S में एम एस में बेसिकली आपसे पूछा जाएगा यहाँ पे एस क्यू एल से questions. Okay, so basic S Q L की जो क्वेरी होती है वो आपसे करवा जाएंगे। एंड डी बी एम एस का जो लाइक स्ट्रक्चर होता है, किस तरह की D D L, D M L, T C L, वो सारी चीज़ें होती हैं, वो आपसे बेसिक लेवल के question. And D B M S में नॉर्मलाइजेशन होता है, डेटाबेस क्या होता है, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम क्या होता है, डिफरेंट टाइप के डेटाबेस कौन-कौन से होते हैं, सो उस लेवल के क्वेश्चन आपसे डी बी एम एस से पूछे जा सकते हैं। सो आप डी बी एम एस को अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं, लाइक डेटाबेस के रिलेटेड एस क्यू एल की क्वेरीज को, जो शॉर्ट शॉर्ट क्वेरीज होती हैं उनको आप प्रिपेयर कर सकते हैं। जो short definitions like primary key, foreign key, relation किस तरीके से होता है, वो सारी चीज़ें आप प्रिपेयर कर सकते हैं डेटाबेस के पर्सपेक्टिव से। एंड टेक्निकल पर्सपेक्टिव से आपको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में बेसिक लेवल के क्वेश्चंस प्रिपेयर करना है एंड ओप्स कॉन्सेप्ट आपको प्रिपेयर करना है। एंड सी एस फंडामेंटल्स में ज़्यादा डीप में नहीं जाएंगे वो, like operating system and computer network से सच नहीं पूछेंगे। सो गाइस इस तरीके से आपको इंटरव्यू में प्रिपेयर करना है, यही पूरा पैटर्न है जो आपसे बेसिक लेवल पे पूछा जाने वाला है। एंड I hope कि लाइक कंपनीज के जो बेसिक पैटर्न होते हैं यही पैटर्न होते हैं, एंड I hope कि आपके इंटरव्यू में इसी तरीके के क्वेश्चंस होंगे, राइट। सो जो भी आपने रेज्यूमे में मेंशन कर रखा है उसको आप अच्छे से प्रिपेयर कर, प्रिपेयर करना है। एंड टेक्निकल स्किल्स में आप सारी टेक्निकल स्किल्स प्रिपेयर कर सकते हैं। एडिशनल कोई टेक्नोलॉजी गाइस अगर आपको आती है, जैसे आपने डेटा साइंस वगैरह कर रखा है, ओके, एंड अगर मशीन लर्निंग वगैरह कर रखी है, किसी ने वेब डी कर रखा है, ओके, सो उसको भी आपको अच्छे से पढ़ के जाना है ताकि वहाँ पे आंसर कर सकते हैं। कभी-कभी क्या होता है कि वो जावास्क्रिप्ट से भी क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, H T M L, C S S के कुछ बेसिक्स पूछ सकते हैं इंटरव्यू में, सो वो भी आपको अच्छे से प्रिपेयर करके जाना है अपनी एडवांस टेक्नोलॉजी के बारे में जो भी आपने मेंशन कर रखा होगा अपने रेज्यूमे में। सो इस तरीके का कुछ बेसिक इंटरव्यू होने वाला है एंड एंड का, सो आप इसमें प्रिपेयर कर सकते हैं। I hope you like this video. आगे की वीडियोस में और भी हायरिंग्स के बारे में एंड लेटेस्ट अपॉर्चुनिटीज के बारे में डिस्कस करेंगे। एंड आपको कोई भी डाउट आता है एंड आपको डिफरेंट पैटर्न या डिफरेंट इंटरव्यू क्वेश्चंस मिलते हैं तो आप डेफिनेटली यहाँ पे कमेंट में मेंशन कर सकते हैं, ताकि दूसरे बैच के जो आगे आने वाले स्टूडेंट्स को इंटरव्यू आएंगे उनको एक्सपीरियंस मिल जाए, उनको रिलेटेड क्वेश्चंस पता चल जाए। तो आप डेफिनेटली इसी वीडियो के कमेंट में क्वेश्चंस को पिन कर देना जो आपसे पूछे गए हों। Okay, so thank you guys, thanks for watching.